सब्सक्राइब करें Science With VS channel को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिलते रहें साइंस और मैथ्स के सुपर videos.
चलिए आते हैं अपने Question नंबर 30 की तरफ। देखिए हमारा Question नंबर 30 कहता क्या है, if angle A and angle B are acute angles such that tan A equals tan B, then prove that angle A equals angle B. Simple और बहुत ही ज्यादा सिंपल क्वेश्चन है, मतलब 29 था भी जो बनाया हम लोग, सिंपल उसी की तरह क्वेश्चन है। चलिए सॉल्व करते हैं, स्टार्ट करते हैं, सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं, एकदम सिंपलेस्ट वे में सॉल्व करेंगे हमेशा की तरह, ठीक है। angle A, तो हम लोग फिर से बना लेते हैं सर कि अपना angle A कौन सा है सर, ये हो गया हमारा angle A। अब बोलिएगा सर angle B किधर है सर, ये हो गया सर angle B भी, चलिए ले लीजिए, ठीक है, हाँ सर ठीक है। अब हमको दिया है टेन थीटा और tan A tan B दिया है, है ना। हम लोगों ने अभी देखा बहुत सारे क्वेश्चंस बनाए और सब में मैंने आपको यही बताया कि Trigonometry क्या करता है सर, किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल के साइड्स और एंगल्स के का रिलेशन बताता है ना, वही। हाँ, तो यहां पर ट्रिग्नोमेट्रिक क्वांटिटीज लग गया, तो हमको पता लग गया कि ये एंगल कैसा होगा सर, 90 डिग्री होगा सर दोनों का एक एंगल, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है। इससे ये स्टेटमेंट भी ट्रू होता है कि acute angle है, है ना सर, 90 डिग्री हो गया सर तो acute angle ही होगा ना सर, और क्या हो जाएगा सर, है ना सर, बिल्कुल सर, ठीक है सर, बनाते हैं आगे सर। देखिए अब angle A और angle B, तो बाकी एंगल्स के भी तो नाम दीजिए सर, ले लेते हैं सर, सी और डी ले लीजिए सर, इसको ले लीजिए सर, पी और क्यू ले लीजिए सर, पिछले क्वेश्चन में क्यू पी लिए थे, कोई दिक्कत नहीं है सर। सेम क्वेश्चन है, यहाँ साइन था अब टेन आ गया है। अब देखिए हमको बोला क्या है, गिवन रिलेशन क्या है कि sir tan A equals tan B है, ठीक है ना sir, tan A equals tan B मतलब थीटा सॉल्व फॉर ए और सॉल्व सॉल्व फॉर बी जब कर रहे हैं तो दोनों का वैल्यू सेम आ रहा है, ठीक है। हाँ, अब टेन थीटा का मान क्या होता है किसमें सर, ये इसका सामने वाला हो गया परपेंडिकुलर, इसका सामने वाला परपेंडिकुलर, ये हाइपोटेनियस, ये बेस, ये बेस सर, ठीक है सर, ये हाइपोटेनियस सर, ठीक है। तो टेन थीटा का मान क्या होता है सर, पंडित बद्री प्रसाद बाय बेस, है ना, है ना, पी बाय बी हो जाता है सर, ठीक है सर। तो सॉल्व करते हैं sir, tan A, tan A sir क्या बोले कि परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर क्या है सर, पी क्यू, बेस क्या है sir, A Q, equals tan B sir, tan B फिर से सी डी बी सी, ठीक है सर। हाँ, अब देखिए जो सेम साइड्स है ना, देखिए पी क्यू का सिमिलर साइड कौन सा है, सी डी है सर, पी क्यू का सिमिलर साइड कौन सा है सर, सी डी, तो पी क्यू और सी डी को एक तरफ कर लीजिए, इसको इधर इसको उधर भेज दीजिए, तो P Q upon C D है ना, ए क्यू अपॉन बी सी। और लेट मान लेते हैं सर, मान लेते हैं सबका वैल्यू क्या है सर, एक्स, क्योंकि इसका भी वैल्यू एक्स है, इसका भी वैल्यू एक्स है, है ना, तब ना सेम है सर एक दूसरे के, दोनों का वैल्यू सेम आ रहा है। तो अब इस पूरे का वैल्यू एक्स है, तो इधर ये डिवाइड में इधर आके मल्टीप्लाई में होगा ना सर, तो पी क्यू का वैल्यू यहां आ गया एक्स, सी डी आ गया, है ना, एंड ए क्यू का वैल्यू, ये इधर जाके मल्टीप्लाई में ए क्यू का वैल्यू आ गया सर एक्स बी सी। बस यही तो चाहिए था सर। क्या चाहिए था सर? दो साइड सर, इसका और इसका वैल्यू आपको मिल गया, तीसरे का वैल्यू निकाल लीजिए। ये आर लग रहा है सर, ये एच है सर, एच है, हाइपोटेनियस है सर, ठीक है ना सर? हाँ सर बिल्कुल सर। चलिए अब हाइपोटेनियस निकालते हैं एपी। तो एपी निकालेंगे सर, तो पिछली बार सर कुछ झमेला भी था क्योंकि परपेंडिकुलर निकाल रहे थे, इस बार हाइपोटेनियस निकाल रहे हैं सर, डायरेक्ट पुट कीजिए ना वैल्यू। क्या है सर कि एपी का स्क्वायर इक्वल्स टू ए क्यू का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर, ए क्यू का या पी क्यू का स्क्वायर प्लस ए क्यू, कोई दिक्कत नहीं सर, आप लोग जो बोलिएगा सर वही करेंगे, ठीक है ना सर। ए क्यू का स्क्वायर, ए क्यू का स्क्वायर, अब ये इधर क्या है स्क्वायर, उधर जाके <clears throat> रूट में हो जाएगा सर, ठीक है सर, बहुत अच्छा बोले सर। पी को, पी क्यू का वैल्यू क्या है सर, एक्स सी डी का होल स्क्वायर, ये पी नहीं डी है सर, ठीक है सर, हाँ, प्लस ए क्यू का वैल्यू क्या है, एक्स बी सी का whole square, X B C whole square, ठीक है सर, हाँ सर, बहुत अच्छे सर। अब x को बाहर ले लीजिए, जैसे पिछले क्वेश्चन में किया था, तो x को बाहर लिए तो x पे क्या है सर, x पे स्क्वायर है, स्क्वायर है, रूट भी तो है, स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, x पूरा ही बाहर आ जाएगा, तो एपी का वैल्यू आ जाएगा सर, ये एपी हुआ है ना, यहां से स्क्वायर हटा है, रूट गया तो एपी बचा। एपी का क्या हो जाएगा सर वैल्यू, एपी का वैल्यू हो जाएगा x रूट अंडर क्या है सर, सी डी का स्क्वायर प्लस बी सी का square, C D square plus B C square. क्या किए सर, x इसमें भी था, x इसमें भी था, है ना, और x पे दोनों पे स्क्वायर भी था, x स्क्वायर कॉमन लिए, x स्क्वायर कॉमन लिए तो रूट भी था, तो x बाहर आएगा तो रूट और स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, है ना, सिर्फ x बचेगा। बहुत अच्छे सर, कोई बात नहीं सर। अब सी डी और बी सी का क्या करें सर, इसको भी तो हटाना पड़ेगा ना, because by Pythagoras theorem. B D क्यों लिखे सर, बी डी, बी डी क्यों लिखे सर, स्क्वायर कीजिए ना सर, देखिए सर स्क्वायर कर दिए, कोई दिक्कत नहीं है। हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इक्वल्स बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, या परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, कोई दिक्कत नहीं है सर, जो लिखिए तो सी डी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, है ना, इसको क्या लिख सकते हैं, बी डी, सी डी का स्क्वायर प्लस बी सी का square is equal to B D का स्क्वायर, तो एक्स बी डी का स्क्वायर और रूट अंडर स्क्वायर और रूट कैंसिल कर दीजिए सर, जैसा आपकी मर्जी, है ना। एपी इक्वल्स आ जाएगा एक्स बी और डी आ गया सर। बहुत बढ़िया सर, ये तो बहुत आसानी से बना दिए सर आप, है ना, हाँ सर। अब ये इधर मल्टीप्लाई में, इधर आके डिवाइड में, तो यहां से हमको पता लगा कि एपी बाय बी डी भी सर क्या है सर, ये भी तो एक्स के इक्वल है सर। हाँ सर, ये तो बहुत आसान कर दिए सर आप। So we can say that, what we can say that in triangle AQP and BCD, angles, the ratio of all angles is equal to x, है ना sir. PQ by CD, AQ by BC, PQ, AP by BD, सबका वैल्यू क्या आ जा रहा है सर? सबका वैल्यू आ जा रहा है x। ये 13 नहीं है सर, ये B है sir, B, B for ball, ठीक है। हाँ सर, B फॉर ब्लंडर भी करते हैं सर कभी कभी मैथ्स में, है ना। सो इन ट्राइंगल क्या है sir, A, A Q P and triangle B C, B C D, क्या कहता है सर? दोनों ट्राइंगल में क्या हो गया सर ऐसा जो आप लिखने लगे सर? हम लिख रहे हैं सर कि P Q upon C D equals A Q upon B C equals A P upon B D equals X. कोई गलत बात लिखे सर? नहीं सर, बिल्कुल नहीं सर, बोर्ड पे गलत बात लिखना ही नहीं होता है सर, है ना। देयरफॉर यहीं से हमको मिल गया सर कि ट्राइंगल क्या sir, A Q P is similar to triangle B C D, है ना, बाय एस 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 क्राइटेरिया, ठीक है ना सर। क्यों सर? क्योंकि तीनों का साइड इक्वल आया ना सर, रेशियो इक्वल आया, साइड भी इक्वल है, ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, तो हम कह सकते हैं कि ऑपोजिट मतलब कॉन्ग्रुएंट एंगल्स भी इक्वल होंगे, तो angle A equals angle B, hence, hence sir angle A equals angle B, ठीक है, प्रूव्ड, ठीक है ना सर। हाँ सर, आ गया 30 नंबर का भी आंसर।